स्वागत है दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त कुलदीव गुलरिया आपके अपने प्रापटी चनल प्राणव रेल से प्राणव रेल्टर से तो दोस्तों एक बफ़े से हाजर आपके लिए एक नई प्रापटी पे और एक नई वीडियो के साथ तो दोस्तों आज का जो वीड के independent house तो शांदार elevation के साथ तो सबसे पहले मैं अपने कली को एक बार request करूंगा elevation दिखाएंगे आपको वो तो आप यह elevation देख सकते हैं बहुत ही प्यारा इसका elevation आपको यहाँ पर नजर आएगा आप यह देख सकते हैं फ्रेंट में आपको टाइल वर्क आपको नजर आने वाला है यहाँ और लाइट आप यह देख सकते हैं जाए वो लाइट आपके नीचे के बात करें ग्राउंड फ्लोर की आपके टॉप फ्लोर की बात करें बालकनी आप देख सकते हैं टफन ग्लास आपको यहाँ पर देखन को मिलती है अब बात करेंगे ओवराल साइज की तो जो फ्रेंट की पेहले बात करते हैं 22 फिट का इसका फ्रेंट रहने वाला है और अगर हम डेप्ट की बात करें तो 45वीट की जो है वो डिफ रहने वाली है तो ओवराल साइस कुल मिला के 110 गच में हम हमें यह शांदार घर एक अफोर्डेवल सेग्मेंट में हमें यहां पर यह मिलने वाला है अब बात करते हैं लोकेशन की सेक्टर 124 सनी इंकलेव में यह लोकेशन पड़ता है और सबसे नेरस में कहूंगा कि अगर आपको चंडिगड मोहाली या फिर न्यू चंडिगड आप 24 में हमारा यह शांदार इंडेबेंड हाउस यहां पर आपको मिलने वाला है तो यह जान देर ना करते हुए हम आपको घर के अंदर लिए चलते हैं तो घर में जाने से पहले सरसे पहले में शुरुआत में आपको बात करूंगा और दिखाना चाहूंगा आपको यह गेट आपको एंटरी जो है इस तरह श्यांद अदेखने को मिलेगा और लेंप अबस अब लगना बागी जैसे पहले रहा है एक डेजाइनर फ्रेंड वाल आपको शुरुआत महीं यहां पे देखने को मिल जाता है तो आगये चलते हैं उतने घर के अंदर तो घर के अंदर हम बात करेंगे सबसे पहले यहाँ पे तूज़्री तो बारकिंग एरियां खेक्स करें का काद आपकी बा किर ह motivis aद होती है और यह तो बीज़्री सकते हैं इस अडर यहाँ परेज़ी कर सकते हैं आप शुरात में जैसे में आपको बताया कि टाइल वर्क्स आपको जो है सामने यहां पर मिले वाला है लाइट्स आप यह देख सकते हैं एक डिजाइनर डोर आपको यहां पर मिल जाता है तो आए हम आपको लिए चलते हैं अब आपको ड्राइंग डाइनिंग अरिया में दोस्तों बात करेंगे अपने हम ड्राइंग डाइनिंग अरिया की तो ड्राइंग डाइनिंग अरिया की आप यह स्पेस देख सकते हैं तो क इसे फिटिंग भी आपको यहां पे जो हैं मिलने वाली हैं आपको हर रूम में ट्राइंग डाइन एक एरिया में तो ओर आप यह देख सकते हैं काफी अच्छा स्पेस आपको यहां पे मिल जाता है अब बात करेंगे इस तरफ हम LED पैनल की तो आप यह देख सकते हैं नीचे स्पेसेस शाब कлек चुए में यहां पर मिलने वाला है कि यहां पर अपर देख सकते हैं अबुशंग कि अपर मिलने वालग बदक करें और यहां पर यह देखते हैं उपर cabinets मिल जाती है एक और चिम्नी के लिए आपको जगा मिलती है आप दका प्रोजन यहाँ पर दिया गया है और तो इसके साथ हम बात कहते हैं आपे dual sync हमें मिलती है आपे soundproof dual sync हमें मिलने वाली है और fitting सारी पूरे घर में ही आपको शेरा fitting ही मिलेंगी और यहाँ पर विंड मिलने वाले हैं साथ काफी अच्छा साइब से घर्ट रचाता है अब पात करें करें ऊपर उफॉल सिलिंग की तो फॉल्थ डे आप वे जैक्षाणल आपको यहां पर मिलने वाली है वेज़ें लाइड fiber PA similar name मेरा मिलती है वहाद वायड न्यों की तो तो यहां पर भी आप स्पेस देख सकते हैं, तो काफी स्पेस आपको यहां पर आपको यहां पर गोलादा है और यह तरह आप यह देख सकते हैं LED पईनल यहां पर भी मिल जाता है तो अहीं हम संतंच करें घरें वाटल실퉁म की और उसी और वचलार में सबयाए invented आप और आपको आपको साइबने बॉल सुपी मिलने वाला है लिए आपको सेकर लूचोंप देने लिए करें और को सेकेड़ चागम हुआ तो सेकिन्न बेडि लूम का फिर तो काफी स्किन्ब्स आप जो बेडरूम का साइज भी आपको मिलने वाला है एक आपका फुल साइज बिड लगने के बावजुद भी आपके पास मुवमेंट के लिए यहाँ पे कफी जगह बचाती है और बात परे उपर फॉल सेलिंग की तो अगेन एक डिफेंट डिजाइन एक शांदार डिजाइन आप आपको दिखाना चाहूंगा यहाँ पे अलमीरा तो फॉल सेलिंग हाइट आपकी जो है वह यहाँ पे मिलने वाली है विद स्लाइडिंग डोस तो वह रॉन एक अच्छा साइज बेडरूम का और मैं दिखाना चाहूंगा आपको यहाँ पे भी आपका वाश्रूम का तो वह जो है आपकी प्रोल्च सेलिंग हाइट टाइल कुक यहाँ पी मिल्ले वाली है इसानि में पर खोoooo अब मैं बात करूँगा अपने वाशिंग एरिया की तो वाशिंग एरिया भी आप देख सकते हैं तो काफी अच्छा साइज आपको वाशिंग एरिया में मिल जाता है और यहां पे आपको ग्रिल्ड मिलता है ताकि यहां पर बनी रही है और आपको टैब स्विटिंग और पर पर से लिए आपि लगा सकें तो दूस्तों देख सकते हैं उप्ताने से पहले बात करूंगा कि तो प्लाक उसको अपने बालकनी एरिया की तो आप यह सबसेख सकते हैं काफी श्पेशिंग आपका यह रहना रहने वाला है ता कि शाम के ढाया है अगर आपने फैमली के साथ यहां भी बगठे हैं तो आराम से चाय का मजा ले सकते हैं और इस तरफ जैसे कि मैं ने शुरात में आपको बताया टफन ग्लास हमें मिलता है बालकनी में स्टेल रिलिंग मिलती है हमें तो एक शांदार डेजाइनर आपको यहां पे टफन ग्लास और सेल उरिंग भी आपको मिलने वाली है और आप यह दे देख सकते हैं स्टार्टेंग में है यहां पे इब करपको यहां भी मिल जाता है वियए दो चलते हैं अपने घर के-अंदर पीए जआ टोर देख सकते हैं इस तरहCes जो आपयाफै यहां भी मिल जाता है एक ऐसे से पहले हम बात करते हैं यहां पर इस एरिया की जैसे भी अपने घर में अंडर करते हैं इस पहले हम यहां पर किचेंज का प्रोफिजन दिया गया है आप ऺए देख सकते हैं इसारा से आपको बाइब जाता है यह तो मौडलर के चिछन आपको पूरा कम्प्लीट ही म जाते हैं। जाते हैं। संक दूल आपको दी गई है। वेंटिलेशन सवाइट के लिए प्रॉपर विंड़ो दी जा रही है। कल आपने उपर इसको रेंट आउट भी करना हो। जोड़ी आप रेंट भी कर सकते हैं। क्योंकि independent houses stairs बहाते हैं नीचे अगर आप रहते हैं छोटी फैमिली एप डूब वेश्की में नीचे रहें के ऊपर वाला portion जो आप रेंट आउट कर सकते हैं कि बिलकुल इसे की सामने जैसे आप देख सक देख पा रहें काफी स्पेस आपको मिल जाता है यहां यहां पर यहां पर बात करें अपने रूम की आपको रूम में भी तो ये आप रोंम का साईस सबिक्राइड और पिए सीजिया पे अच्छा इन या रहा अधेज रहा है ऐना चाहूंगा आप आप देख सकते हैं काफी शांदार आपको यहां पर आप देख सकते हैं आपको सारी यहां पर मिलने वाली है अब बात किरेंगे अबने वॉश्रूम की भी आप यहां पर सानिवे और मिलने चलते हैं आपको तो इस तरह से आपका जो है स्पेस मिल जाता है आपको पीछे आपके घर के फिर्स फ्लोर पे तो ओवरॉल यह हमारा इंडिपेंडेंट हाउस जो कि एक शांदार 110 गर्ज में बना हुआ है और आप यह स्पेस को भी उटलाइज कर सकते हैं डेड़ मंजल यह घर बना हुआ है डेड़ मंजल ही इसका नक्षाबास है डेड़ मंजल और उपर आप इसका नक्षाबास करवाके उपर भी आप इसका कंस्ट्रक्शन करवा सकते हैं तो काफी अच्छा एक साइज और उपर जाने के लिए अगर आप छट पे भी जाना चाहते हैं तो स्टेश आपको मिल जा कि मैंने बताया आपको बहुत शांदा किनेक्टिविटी के साथ आडली 10-15 मिनिट में आप यहां से चंडीगड मोहाली न्यू चंडीगड कर जाते हैं तो अब मैं बात करूं डिमांड की तो बिल्डर की तरफ से यहां पर जो आस्किंग प्राइज है वो है 63,90,000 तो हमारे जो भी व्योज इस तरह की प्रापटी अगर सर्च कर रहे हैं तो एक बाद जरूर इस प्रापटी को भी विजट करें तो मुझे लगता है कि उनको यह प्रापटी जुरूर समझ में आएगी एक बजटेड सेगिमेंट में इस लोकेशन के हिसाब से क्योंकि सेक्टर एक्स में काफी जो रेट है वो अब हायर साइट चला गया है तो यह काफी एक फोडेबल सेग्मेंट में उनके लिए एक शांदर प्रापटी हो सकती है तो दोस्तों इस प्रापटी के रिगार्डिंग कोई भी अगर परी हो तो हमारी नंबर जो है वो डिस्क्रिशन बाक्स में आप काल कर सकते हैं वाटसाप कर सकते हैं वेज़िए का शेडूल कर सकते हैं तो दोस्तों आज के लिए मुझे आप हिजाज़त देजिए फिर मिलते हैं नई बापटी नई वीडियो के साथ अब तक के लिए दने वाद